हेलो दोस्तों, मेरा नाम है यश। स्वागत है आपका मेरे चैनल the trailer में। आज की कहानी जिस SMUGGLER के बारे में है वो कोई क्रिमिनल या किसी गैंग का मेंबर नहीं था, बल्कि वो एक प्रोफेशनल HOCKEY PLAYER था जिसने गांजा SMUGGLING के इतिहास में अपना नाम दर्ज करा दिया। सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि जिस दौरान वो एक टीम के लिए हॉकी मैचेस खेल रहा था, उसी दौरान वो CANADA से यूएसए के बीच गांजा SMUGGLING को भी अंजाम दे रहा था और आखिरी बार वो इतने सारे गांजे के साथ पकड़ा गया कि उसकी अमेरिका में एंट्री को ही बैन कर दिया गया। तो आखिर कौन था ये शख्स? वो ऐसी कौन सी वजह थी जिसने एक बेहतरीन प्रोफेशनल HOCKEY PLAYER को उसके करियर के पीक पर एक गांजा SMUGGLER बनने पर मजबूर कर दिया और पुलिस के हाथ लगने के बाद उसके साथ क्या-क्या हुआ, ये आपको झकझोर कर रख देगा। कहानी शुरू होती है नॉर्थ वैंकूवर के ब्रिटिश कोलंबिया से, जहां सन 1975 के दौरान वहां के रहने वाले लोगों की दिलचस्पी स्पोर्ट्स और बाकी एक्टिविटीज़ में काफ़ी ज़्यादा होती थी। वहाँ के रहने वाले ज़्यादातर यंगस्टर्स भी किसी न किसी स्पोर्ट्स में हिस्सा ज़रूर लेते थे और जिस खेल ने सबसे ज़्यादा उन लोगों को अपनी तरफ आकर्षित किया वो था आइस हॉकी। इन्हीं यंग लोगों में एक शख्स था जिसका नाम था रायन जॉन फिलिप्स और वो भी इस खेल से बहुत ज़्यादा प्रभावित था और यही वो वजह थी कि वो हमेशा से एक एनएचएल सुपरस्टार बनना चाहता था। आपको बताता चलूँ कि एनएचएल एक नेशनल हॉकी लीग है जिसमें आइस हॉकी मैचेस खेले जाते हैं और इसमें कुल 32 टीम्स हिस्सा लेती हैं, जिसमें से 25 यूएसए और 7 CANADA से होती हैं। उस वक्त ये दुनिया का पांचवा सबसे अमीर स्पोर्ट्स था और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें हिस्सा लेना चाहते थे। बहरहाल रायन की किस्मत अच्छी थी कि उसे एक सपोर्ट करने वाले फादर मिले थे और साथ ही साथ वो उसके कोच भी थे, जिसकी वजह से वो बचपन से ही पैरों में स्केट्स पहनकर आइस हॉकी की प्रैक्टिस करता था। कई छोटे मोटे मैचेस खेलने और लगातार प्रैक्टिस करने की वजह से रायन का गेम अब दिन ब दिन अच्छा होता चला गया और 16 साल की उम्र आते आते वो फैसला करता है कि वो CANADA में होने वाली जूनियर हॉकी लीग्स खेलेगा। जूनियर हॉकी लीग ही वो रास्ता था जिसके ज़रिए वो एनएचएल यानी नेशनल हॉकी लीग तक पहुंच सकता था, मगर ये इतना आसान नहीं होने वाला था। अब रायन जूनियर हॉकी लीग में शामिल तो हो गया था, मगर वो इस बात से बेखबर था कि आगे कई परेशानियां उसके सामने आने वाली हैं। जूनियर लीग की जिस टीम में रायन शामिल हुआ था, उस टीम का सबसे कम एज का प्लेयर होने की वजह से टीम के बाकी प्लेयर्स अक्सर उसके साथ मारपीट करते और उसे डराते धमकाते। हद तो तब हो गई जब एक बार उन लोगों ने उसे बेहोश करके उसके पूरे कपड़े उतार दिए और जब रायन सुबह अपने बेड पर उठा तब वो पूरी तरह नंगा था और उसका बेड पर पेशाब भी निकल चुका था। इस हादसे के बाद रायन बहुत डरा डरा रहने लगा और उसे ये लगने लगा कि उसका एक प्रोफेशनल HOCKEY PLAYER बनने का सपना कभी पूरा नहीं हो पाएगा, मगर वो जैसे तैसे सभी लीग मैचेस खेलता है और बिना किसी को कुछ बताए वो अपने घर वापस लौट जाता है। टीम मेंबर्स के इस बर्ताव की वजह से रायन के दिमाग पर बहुत गहरा और बहुत बुरा असर हुआ और चूंकि उसका कोई दोस्त भी नहीं था इसलिए अब वो अक्सर शराब भी पीने लगा। बहरहाल घर पहुंचने के कुछ दिन बाद एक रात वो एक बार पहुंचता है जहां उसकी मुलाकात एक पुराने दोस्त से होती है जिसका नाम था केन।
अचानक हुई इस मुलाकात और एक दूसरे को देखने के बाद वो दोनों बहुत खुश होते हैं, जिसके बाद केन रायन को अपने बाकी और दोस्तों से भी मिलवाता है। इसी दौरान रायन देखता है कि केन खुले हाथों से पैसे उड़ा रहा है और अब उसकी दिलचस्पी इस बात में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है कि वो इतने पैसे कैसे कमा रहा है। रायन अभी ये सब सोच ही रहा था कि इसी दौरान केन उसके पास आकर बैठ जाता है और उन दोनों में बातचीत शुरू हो जाती है। बातचीत के दौरान केन रायन से पूछता है कि क्या वो पैसे कमा रहा है, जिसके जवाब में वो उसे अपनी टीम की पूरी कहानी बता देता है और साथ ही साथ ये भी कहता है कि वो अभी कोई पैसे नहीं कमा रहा है। ये सुनते ही केन उससे पूछता है कि क्या वो उसके साथ काम करेगा और रायन बिना ये जाने कि काम क्या है फ़ौरन राज़ी हो जाता है। बहरहाल इस बातचीत के बाद केन रायन से कहता है कि वो उससे अगले दिन आकर मिलेगा और साथ ही साथ ये भी कहता है कि वो अपनी हॉकी किट बैग निकाल कर रखे। इस मुलाकात के बाद वो दोनों वापस अपने अपने घर के लिए निकल जाते हैं और रायन इस मुलाकात से बहुत खुश और उत्साहित था क्योंकि काफ़ी लंबे समय बाद उसने किसी के साथ एक अच्छा वक्त गुजारा था। रायन को अपने सामने एक अच्छा दोस्त और एक अच्छी ज़िंदगी दिखाई देने लगती है क्योंकि उसने ज़्यादातर अपनी हॉकी टीम के मेंबर्स का ख़राब बर्ताव और अकेलापन ही देखा था, मगर वो इस बात से बेखबर था कि यहाँ से उसकी ज़िंदगी एक नया मोड़ लेने वाली है। रायन की पूरी रात इसी कश्मकश में निकल गई कि आखिर केन उसे क्या काम देने वाला है और अगली सुबह उसके दरवाजे पर एक दस्तक होती है। रायन की माँ जैसे ही घर का दरवाज़ा खोलती है, उन्हें बाहर केन खड़ा दिखाई देता है, मगर केन उन्हें झूठ बोलते हुए अपना इंट्रोडक्शन देता है और उन्हें यह बताता है कि वो एक म्यूज़िक लेबल का ओनर है और रायन से मिलने आया है। रायन की माँ झिझकते हुए उसे अंदर आने देती है, जिसके बाद केन और रायन दोनों एक कमरे में चले जाते हैं और यहीं से शुरुआत होती है रायन की उस ज़िंदगी की जिसके बारे में उसे वहमो गुमान भी नहीं था। कमरे में पहुंचने के बाद केन अपने बैग से बड़े बड़े गांजे के पैकेट्स निकालता है और उन्हें रायन के सामने टेबल पर रख देता है, जिसे देखने के बाद रायन की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं और उसके दिमाग में बस एक ही सवाल चल रहा था कि वो इस गांजे से पैसे कैसे कमा सकता है। आपको बताता चलूं कि Canada के ब्रिटिश कोलंबिया में गांजे की खेती करना एक आम बात है और यहाँ गांजा एक बड़ी मात्रा में उगाया जाता है, जबकि यही गांजा यूनाइटेड स्टेट्स में पूरी तरह इलीगल था, मगर इसके बावजूद भी इसकी डिमांड पूरे अमेरिका में दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी, जिसकी वजह से लोग हर तरह का रिस्क उठाकर उसे अमेरिका में स्मगल कर रहे थे। बहरहाल बंद कमरे में केन रायन से कहता है कि उसे ये गांजे के पैकेट्स बॉर्डर क्रॉस करके अमेरिका के अंदर ले जाने होंगे, जिसके बदले उसे काफ़ी अच्छे पैसे मिलेंगे और बातचीत के दौरान ही वो एक 10 किलो गांजे का पैकेट रायन के हॉकी किट बैग के अंदर रख देता है। रायन के पास भी अब केन की बात मानने के अलावा और कोई रास्ता नहीं था, क्योंकि उसके पास पैसे नहीं थे और यही एक रास्ता था जिसके ज़रिए वो कुछ पैसे कमा सकता था, मगर इसमें रिस्क भी उतना ही ज़्यादा था। इस मुलाकात के दो दिन बाद ही रायन गांजे के साथ अपनी गाड़ी में बैठकर बॉर्डर की तरफ निकल जाता है और चूंकि ये बॉर्डर उसके घर से महज एक घंटे पंद्रह मिनट की दूरी पर था, इसलिए उसे लगता है कि वो ये काम बहुत आसानी से कर लेगा। मगर इसी दौरान रायन की नज़र अपनी कार के रियर व्यू मिरर पर पड़ती है, जिसमें वो पुलिस की बॉर्डर पेट्रोल कार को अपने पीछे आते देखता है। ये देखते ही रायन बहुत डर जाता है और घबराहट में उसके दिमाग में उल्टे सीधे ख्याल आने लगते हैं, जिसकी वजह से उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगता है। इस डर और कश्मकश में रायन अपनी कार को यूटर्न लेने का फैसला लेने ही वाला था कि तभी वो देखता है कि बॉर्डर पेट्रोल कार एक टर्न लेकर दूसरे रास्ते पर चली जाती है और उसकी नज़रों से गायब हो जाती है।
इस मुसीबत से बचकर रायन अभी थोड़ा और आगे बढ़ा ही था कि तभी बॉर्डर के पास उसे गार्ड रोक लेता है और उसे अपना पासपोर्ट दिखाने के लिए कहता है। पासपोर्ट चेक करने के दौरान गार्ड उससे पूछता है कि वो कहाँ जा रहा है, जिसके जवाब में रायन गार्ड की आंखों में आंखें डालकर उससे कहता है कि वो वॉशिंगटन में जूनियर हॉकी मैच खेलने जा रहा है और गार्ड को जब ये लगने लगता है कि सब कुछ सही है तो वो रायन को बॉर्डर के उस पार जाने की इजाज़त दे देता है और इस तरह रायन अपनी पहली कामयाब smuggling को अंजाम दे चुका था। इस पहली कामयाब smuggling के लिए केन रायन को एक हज़ार डॉलर देता है और ये रायन के लिए एक बहुत बड़ी रकम थी जिसके पास कोई काम नहीं था और जो हॉकी की दुनिया में अपना नाम बनाने की कोशिश कर रहा था। रायन को इस smuggling से पैसों का ऐसा चस्का लगा कि एक के बाद उसने कई smuggling ट्रिप्स को अंजाम दिया, जिसमें हर ट्रिप के उसने हज़ार से पंद्रह सौ डॉलर तक कमाए और अब वो बिल्कुल वैसे ही पैसे उड़ा रहा था जैसे उसने केन को बार में उड़ाते हुए देखा था। रायन को लगने लगता है कि अब उसकी ज़िंदगी पटरी पर आ गई है, क्योंकि उसे केन के रूप में एक अच्छा दोस्त मिल चुका था और वो पैसे भी बहुत अच्छे कमा रहा था कि तभी एक दिन रायन के घर पर पोस्ट से एक ऑनवेलप आता है। इस ऑनवेलप में वो ऑफर लेटर था जो रायन को थंडर ईस्ट हॉकी लीग की तरफ से आया था, जिसमें उसे उनकी तरफ से खेलने के लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन करना था। ये ऑफर लेटर पढ़ते ही रायन और उसके माँ बाप की खुशी का ठिकाना नहीं था और उन्हें लगने लगता है कि अब उनका बेटा उनके और अपने सपने पूरे करेगा, मगर उनकी ये खुशी ज़्यादा दिनों तक नहीं टिकी। उधर रायन को भी कॉन्ट्रैक्ट साइन करने से पहले अपनी पिछली टीम के मेंबर्स का बुरा रवैया याद आने लगता है, जिसमें वो उसके साथ गाली गलोच और मारपीट करते थे और इस बार भी उसे वही डर सताने लगता है कि दोबारा फिर उसके साथ वैसा ना हो, मगर चूंकि वो इतने बड़े क्लब का ऑफर छोड़ना नहीं चाहता था इसलिए वो कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेता है। उधर केन भी इस बात से बिल्कुल बेखबर था कि रायन ने हॉकी लीग का कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है और वो गांजा smuggling नहीं करेगा। बहरहाल कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के कुछ ही दिनों बाद रायन का पहला मैच का वक्त आ जाता है, जिसे लगभग पंद्रह हज़ार लोग देखने आए थे। रायन कई महीनों बाद दोबारा स्केट्स पहनकर बर्फ़ पर उतरता है और महज कुछ ही मिनटों के अंदर वो अपना पहला गोल कर देता है, जिसके बाद वहां बैठी ऑडियंस ज़ोर शोर से जश्न मनाने लगती है। ऑडियंस की इसी भीड़ में रायन की नज़र एक लड़की पर पड़ती है जिसका चेहरा खुशी से चमक रहा था और उसी वक्त रायन फैसला कर लेता है कि वो इसे अपनी गर्लफ्रेंड बनाएगा। रायन अपने ट्रेनर से कहता है कि वो उस लड़की से दोस्ती करना चाहता है और उसका नाम जानना चाहता है और मैच के अगले ही दिन रायन को उस लड़की का नाम पता चल जाता है जो था निकोल। उधर केन इस बात से परेशान था कि उसे रायन की कोई खबर नहीं मिल रही थी और उसे ये डर सताने लगता है कि कहीं रायन के साथ कुछ गलत तो नहीं हो गया और इसी वजह से वो रायन के घर उसका पता लगाने के लिए पहुंचता है। रायन की माँ उसे हॉकी लीग के कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बताते हुए ये कहती है कि वो अमेरिका गया हुआ है हॉकी मैच खेलने के लिए। ये सुनते ही केन उसी रात अमेरिका के लिए निकल जाता है और अगली सुबह मैच के बाद वो रायन से मिलता है और उससे कहता है कि वो गांजा smuggling के बिजनेस को फिर से ज्वाइन कर ले क्योंकि बिजनेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और उसे उसकी ज़रूरत है। रायन केन से कहता है कि उसे कुछ वक्त चाहिए सोचने के लिए और बहुत सोचने समझने के बाद रायन इस फैसले पर पहुंचता है कि अब वो इस काम को छोड़ देगा क्योंकि ये वो ज़िंदगी नहीं थी जो वो जीना चाहता था और साथ ही साथ वो अब निकोल के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहता था। बहरहाल रायन का जवाब सुनकर केन वापस लौट जाता है और रायन दोबारा अपने मैचेस और अपने गेम में बिजी हो जाता है, मगर वो इस बात से बेखबर था कि अब उसके साथ कुछ ऐसा होने वाला है जो उसे दोबारा उस गांजा smuggling की दुनिया में ढकेल देगा।
चूँकि रायन इस क्लब से खेलकर एक मशहूर HOCKEY player बन चुका था और इसीलिए उसे हर बार में फ्री की शराब मिलने लगी थी। ये फ्री की शराब उसे ज़्यादातर बार टेंडर या उसके फैंस पिलाते थे, जिसकी वजह से वो हर बार इतनी ज़्यादा शराब पी लेता कि उसे दो लोग उसके घर तक पहुंचाते और इसी वजह से अगले दिन उसे अपनी ट्रेनिंग करने में कई परेशानियों का सामना करना पड़ता। इसी दौरान रायन और निकोल भी अब साथ रहने लगे और एक रोज़ जब वो दोनों गाड़ी में बैठकर अपने घर की तरफ जा रहे थे, तब निकोल उसे बताती है कि वो प्रेग्नेंट है, जिसे सुनकर रायन बहुत शौक हो जाता है। उसे ये लगने लगता है कि उसकी उम्र अभी महज 20 साल है और वो अभी इतनी बड़ी जिम्मेदारी उठाने को तैयार नहीं है। बहरहाल सर्दियां आ चुकी थीं और रायन की टीम का कोच क्रिसमस वाले दिन एक टीम मीटिंग बुलाता है, जिसमें वो सभी प्लेयर्स को ये बताता है कि दो दिन बाद उनका एक बहुत इंपॉर्टेंट मैच होने वाला है और वो सभी प्लेयर्स को तब तक शराब पीने से मना कर देता है। जहां एक तरफ टीम के बाकी मेंबर्स कोच के इंस्ट्रक्शंस को मानते हुए शराब को हाथ नहीं लगाते, वहीं रायन मैच से पहले की रात इतनी ज़्यादा शराब पी लेता है कि वो अगले दिन होने वाले मैच में खेल नहीं पाता। इस बार शराब पीने का खमियाजा उसे ये भुगतना पड़ा कि उसे टीम से फ़ौरन निकाल दिया जाता है और वो टीम में अपनी जगह खो बैठता है। रायन को अब ये समझ आने लगा कि उसका हॉकी करियर अब हमेशा के लिए ख़त्म हो चुका है और तब वो फैसला करता है कि वो दोबारा गांजा smuggling की शुरुआत करेगा और तभी उसके दिमाग में जो सबसे पहला नाम आता है वो था केन। केन को ढूंढने के लिए रायन कई बार उसी बार में भी गया जहां वो दोनों मिलते थे, मगर वहां वो नहीं आया और इसी दौरान रायन की मुलाकात अपने एक और दोस्त से होती है जो उसके साथ हॉकी खेला करता था। रायन के इस दोस्त की यूएसए Canada बॉर्डर पर सेटिंग थी, जिसकी वजह से वो लोगों से 500 डॉलर लेकर उन्हें बिना चेक किए बॉर्डर क्रॉस कराता था और ये पता चलते ही रायन को लगने लगता है कि एक सुनहरा मौका है जिसका फ़ायदा उठाकर वो अमेरिका और Canada के बीच smuggling कर सकता है। बहरहाल रायन इधर उधर लोगों से गांजा लेकर Canada से अमेरिका में स्मगल करना शुरू कर देता है, मगर इस बात की खबर केन को लग जाती है। ये पता चलते ही केन को लगने लगता है कि रायन उसे धोखा देकर साइड में खुद smuggling कर रहा है और वो रायन को ढूंढकर उसे बंदूक से डराता धमकाता है। रायन इस बात से बहुत डर जाता है और उसने ये कभी नहीं सोचा था कि गांजा smuggling के दौरान उसे कभी बंदूक का सामना करना पड़ेगा और इसीलिए वो केन से हर तरह का कांटेक्ट ख़त्म कर देता है। अब रायन के सामने जो सबसे बड़ा सवाल था वो ये था कि वो smuggling को इस तरह अंजाम दे जिससे ना केन को इसकी खबर लगे और ना ही किसी और को, और उसके लिए वो एक बेहतरीन तरीका निकालता है। चूँकि smuggling करते करते रायन ब्रिटिश कोलंबिया के ज़्यादातर गांजा उगाने वालों को जान चुका था और इसीलिए वो फैसला करता है कि वो इस बार वो 50 किलो गांजा लेकर बॉर्डर क्रॉस करेगा। अपनी smuggling की तैयारी के दौरान रायन जब इस सारे गांजे को अपने बैग में पैक कर रहा था कि तभी निकोल उसके कमरे में आ जाती है। वो देखती है कि पूरे बेड पर जगह जगह गांजे के पैकेट्स पड़े हुए हैं और ये देखते ही उसका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। वो रायन से कहती है कि वो फ़ौरन smuggling को बंद कर दे, वरना उसे जेल जाना पड़ेगा या वो किसी की गोली से मारा जाएगा। निकोल ये बिल्कुल भी नहीं चाहती थी कि रायन के मरने के बाद वो अकेली पड़ जाए और उसे अपने होने वाले बच्चे की परवरिश अकेली करनी पड़े और इसी वजह से उन दोनों के बीच काफ़ी बहस हो जाती है, मगर रायन निकोल की बात नहीं मानता और अपनी smuggling का सामान पैक करने लगता है। निकोल को जब ये समझ आ जाता है कि रायन अब रुकने वाला नहीं है, तब वो फैसला करती है कि वो रायन से डिवोर्स ले लेगी और अपनी बेटी को लेकर अमेरिका चली जाती है।
रायन को इस बात का अंदाज़ा भी नहीं था कि जिस पल उसने हॉकी छोड़कर दोबारा गांजा smuggling में कदम रखने का फैसला लिया था, उसी वक्त से उसकी ज़िंदगी तबाही की तरफ चल पड़ी थी। हालांकि रायन ने अभी तक सिर्फ छोटे मोटे पैकेट्स बैग्स में रखकर बॉर्डर से स्मगल किए थे, मगर इस बार उसके पास लगभग 50 किलो गांजा था और इसके लिए वो एक नया रास्ता ढूंढ निकालता है। रायन ये बात बहुत अच्छी तरह जानता था कि Canada बॉर्डर बहुत बड़ा है, जिसके आसपास बहुत बड़ा जंगल फैला हुआ है और इसी जंगल से होते हुए एक 12 किलोमीटर की रोड थी जो सीधे अमेरिका तक जाती थी। इस smuggling को अंजाम देने के लिए रायन चार लोगों की टीम बनाता है, जिसमें वो सभी को इस रूट की बारीक से बारीक डिटेल के बारे में बताता और समझाता है। और यही वो चार लोग थे जिसमें हर शख्स बारह-बारह किलो गांजा अपने साथ ले जाने वाला था। रायन के प्लान के मुताबिक ये चारों अलग-अलग पैदल इस जंगल को पार करेंगे और इन सभी गांजे के पैकेट्स को उस आदमी को हैंडओवर कर देंगे जो अमेरिका की साइड खड़े उनका इंतज़ार कर रहा होगा। चूँकि इस बार गांजा काफ़ी ज़्यादा था और रायन किसी भी तरह का कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था, इसलिए वो खुद भी इन चार लोगों के साथ जाने का फैसला करता है। इस घने जंगल को पार करने में उन्हें लगभग आठ घंटे लगे और जब वो अगली सुबह बॉर्डर पार करके दूसरी साइड पहुंचते हैं तब वो देखते हैं कि इस गांजे को लेने वाला शख्स अभी भी नहीं पहुंचा था। ये देख रायन को कुछ अटपटा सा लगता है, मगर कुछ ही देर बाद वो शख्स अपनी गाड़ी में बैठकर वहां पहुंच जाता है, जिसे देख रायन सुकून की सांस लेता है। रायन उस शख्स से पूछता है कि उसे आने में इतनी देर क्यों लग गई, जिसका जवाब सुनकर रायन के होश उड़ जाते हैं। वो शख्स रायन को बताता है कि उसे शक है कि उसका पीछा किया जा रहा है और ये सुनते ही रायन सभी से कहता है कि ये शिपमेंट देकर उन्हें जल्द से जल्द ये जगह छोड़नी होगी, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी और अभी वो सभी वहाँ से निकलने ही वाले थे कि तभी उन्हें हेलीकॉप्टर की आवाज़ सुनाई देती है। ये हेलीकॉप्टर यूनाइटेड स्टेट पुलिस के थे और महज कुछ ही देर में वो पुलिस उन सभी को चारों तरफ से घेर लेती है। पुलिस रायन और उसके साथियों से कहती है कि वो सभी सरेंडर कर दें वरना वो उन्हें गोली मार देंगे, जिसके बाद वो सभी घुटनों के बल बैठकर सरेंडर कर देते हैं। इस गिरफ्तारी के बाद रायन डर के मारे कांप रहा था और उसके दिमाग में बस एक ही बात चल रही थी कि वो कैसे इस गलत रास्ते पर चल पड़ा जहां उसकी ज़िंदगी डर और मुसीबतों की वजह से बर्बाद हो गई। उसे बार बार अपने हॉकी गेम को छोड़ने का पछतावा हो रहा था और उसे लग रहा था कि उसे निकोल की बात मान लेनी चाहिए थी। बहरहाल इस गिरफ्तारी के बाद उन सभी को फेडरल डिटेंशन सेंटर ले जाया जाता है, जहां रायन को इस smuggling का मास्टरमाइंड होने की वजह से उस पर कुल 50 किलो बैंड प्लांट यानी गांजे को अमेरिका में लाने का मुकदमा दर्ज किया जाता है और उसे डेढ़ साल की सज़ा सुनाई जाती है। सज़ा सुनाने के बाद उसे वॉशिंगटन की सियाटिक जेल भेज दिया जाता है, जहां उसे एकांत कारावास में रखा जाता है और इसी वजह से वो सज़ा काटने के दौरान 500 दिनों तक दिन की रोशनी नहीं देख पाया। इस जेल में लगभग साढ़े तीन सौ कैदी थे और ये पूरी जेल खतरनाक कैदियों से भरी पड़ी थी और रायन की जेल में आते ही वो सभी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगते हैं कि वो उसे मार डालेंगे। ये सुनते ही रायन की रूह कांप उठती है और अब उसे अपना घर, अपने माँ बाप, बीवी बच्चे और अपने हॉकी करियर की याद आने लगती है, जिसे उसने इस गांजे smuggling के लिए दांव पर लगा दिया था। रायन को अब हर वक्त यही सोच परेशान करती रहती कि वो इस जेल में अपना वक्त कैसे काटेगा और साथ ही साथ उसे ये डर भी सताता रहता कि जेल के दूसरे कैदी उसे मार डालेंगे। इस जेल में उसे सबसे ज़्यादा मैक्सिकन माफिया से खतरा था और वो उसे कभी भी मार सकते थे क्योंकि वो उनके लिए कॉम्पिटिटर ही था और इससे पहले भी उन्होंने फिल्मी स्टाइल में कई कैदियों को मरवाया था।
इस जेल के महज कैदी ही खतरनाक नहीं थे, बल्कि इस जेल के गार्ड्स भी बहुत खतरनाक थे और उनका रवैया भी बहुत ख़राब था, जिसकी वजह से वो जेल में रह रहे कैदियों के साथ जानवरों जैसा सलूक करते थे। एक बार तो एक गार्ड रायन को अपने कमरे में बुलाता है, जिसकी वजह से रायन बहुत डर जाता है। उसे लगने लगता है कि गार्ड कहीं उसके साथ कोई गलत काम ना कर दे और जैसे ही रायन उस गार्ड के कमरे में पहुंचता है, वो उससे कपड़े उतारने के लिए कहता है। ये सुनते ही मानो रायन के पूरे बदन का खून सूख जाता है और वो मजबूरी में कपड़े उतार देता है, मगर वो गार्ड महज रायन की तलाशी लेकर उसे छोड़ देता है, क्योंकि उसे शक था कि रायन के पास ड्रग्स है। क्योंकि इस बार रायन को पूरी तरह नंगा किया गया था, इसलिए इस बात से वो बहुत शर्मिंदा था, जिसने उसके दिलो दिमाग पर बहुत बुरा और गहरा असर किया। इसी दौरान एक दिन जेल में रायन की माँ उससे मिलने आती है, जिन्हें वो ये बताता है कि उसके अमेरिका जाने पर पाबंदी लगा दी गई है, जिसका साफ मतलब था कि वो अमेरिका में रह रही अपनी बेटी से भी कभी नहीं मिल सकता। रायन को अब हर वक्त निकोल की कही बातें याद आने लगी जो उसने उसे छोड़ने से पहले समझाई थी, और अब वो हर वक्त इसी पछतावे के साथ जीने लगा कि इस smuggling के चक्कर में उससे हर वो चीज़ छूट गई जिससे वो प्यार करता था, और चूंकि उसके अमेरिका जाने पर बैंड था इसलिए वो अपनी बेटी से भी नहीं मिल सकता था। इसी कश्मकश और परेशानियों के बीच एक दिन रायन फैसला करता है कि वो दोबारा अपनी ज़िंदगी की नए सिरे से शुरुआत करेगा और अब वो जेल के अंदर रह रहे दूसरे कैदियों से जान पहचान बढ़ाना शुरू करता है और उन्हें बताता है कि वो ब्रिटिश कोलंबिया से है। चूँकि ब्रिटिश कोलंबिया हाई क्वालिटी का गांजा उगाने के लिए जाना जाता था, इसलिए बाकी कैदी उससे कहते हैं कि क्या वो उन्हें ये गांजा लाकर दे सकता है। रायन को लगने लगता है कि वो इन कैदियों से जान पहचान बढ़ाकर दोबारा उसी रास्ते पर चला जाएगा, इसीलिए वो अपनी ज़िंदगी को एक नई शुरुआत देने के लिए काउंसलिंग सेशंस लेता है और साथ ही साथ जेल की हॉकी टीम भी ज्वाइन कर लेता है। उसे ये समझ आ गया था कि हॉकी के सहारे वो इस जेल में अपनी सज़ा काट सकता है, क्योंकि जेल में एक यही चीज़ थी जिससे वो प्यार करता था और वो खुद से एक वादा भी करता है कि जेल से बाहर निकलने के बाद वो सारे गलत काम छोड़ देगा। बहरहाल डेढ़ साल की सज़ा काटने के बाद रायन जेल से रिहा हो जाता है और साथ ही साथ गवर्नमेंट के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट भी साइन करता है कि वो कभी अमेरिका में दाखिल नहीं होगा। हालांकि उसने एक कॉन्ट्रैक्ट तो साइन कर लिया था, मगर एक सवाल हर वक्त उसके दिमाग में घूमने लगा और वो ये था कि जब वो अमेरिका में अपनी बेटी से मिल नहीं सकता तो ऐसी आज़ादी का क्या फ़ायदा। उसे हर वक्त यही डर सताता रहता कि अब वो कभी दोबारा अपनी बेटी को नहीं देख पाएगा और इसी सोच और डर ने उसे तीसरी बार गांजा smuggling की दुनिया में ढकेल दिया और इस बार वो खुद से किया वादे को तोड़कर ड्रग smuggling की एक बहुत बड़ी गैंग बनाता है। रायन जेल से छूटने के बाद सबसे पहले वैंकूवर पहुंचता है और जेल में बनाए हुए कनेक्शंस की मदद से वो फिर से एक टीम बनाना शुरू करता है। इस बार जो गैंग वो बना रहा था वो कोई मामूली गैंग नहीं थी और इसी गैंग के लोगों के पास ट्रक्स, बोट्स और यहाँ तक कि छोटे प्लेन्स भी थे जिसमें वो ज़्यादा से ज़्यादा गांजे को स्मगल करने वाले थे। इस नई गैंग की मदद से अब वो इतना ज़्यादा गांजा स्मगल करने लगा कि अब वो हर हफ्ते के लगभग ढाई लाख डॉलर यानी दो करोड़ रुपए तक कमाने लगा। उसके पास अब इतना ज़्यादा कैश होता जा रहा था कि इसे छुपाने के लिए अब उसे जूतों के डब्बों, मेकअप किट और पानी की टंकियों का इस्तेमाल करना पड़ रहा था। हालांकि वो बेशुमार दौलत तो कमा रहा था, मगर उसे अपनी ज़िंदगी बहुत अधूरी सी लगने लगी और उसे यह अधूरापन अपनी बेटी के ना होने की वजह से लग रहा था जो अब ढाई साल की हो चुकी थी।
उसने कई बार अपनी एक्स वाइफ निकोल से बात करने की कोशिश भी की, मगर उसने रायन से बात करने से इनकार कर दिया और इसी वजह से वो ड्रग्स लेने लगा और धीरे धीरे ड्रग्स का आदी होता चला गया। वो अब इमोशनली इतना कमज़ोर हो गया था कि अब वो हर रात ड्रग्स लेने लगा ताकि उसे कुछ महसूस ही ना हो और इसी ड्रग्स की आदत ने आगे चलकर उसे और उसके smuggling बिजनेस को बर्बाद कर दिया। हर वक्त ड्रग्स के नशे में रहने की वजह से उसे ये समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कर रहा है और क्या सही है और क्या गलत। और इसी दौरान गांजा स्मगल करने के साथ साथ अब वो कोकेन भी स्मगल करने लगा और यही उसके लिए सबसे ज़्यादा नुकसानदेह साबित हुआ। रायन अब इस कोकेन की डिमांड को पूरा करने के लिए हर तरह के लोगों को अप्रोच करने लगा, जिसमें रशियन, मैक्सिकन और चाइनीज़ माफिया भी शामिल थे। वो अब इस कोकेन की डिमांड को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार था, मगर वो इस बात से बेखबर था कि वो आग से खेल रहा है और यही माफिया थी जो अब उसकी जान के पीछे पड़ गए, क्योंकि उन्हें शक था कि वो उनसे ड्रग्स चुरा कर उन्हीं के कस्टमर्स को बेच रहा है। अब रायन को दिन रात फ़ोन पर जान से मारने की धमकियाँ मिलने लगी, जिसकी वजह से अब वो हर वक्त डर में रहने लगा। एक रात तो फ़ोन पर एक शख्स ने रायन से यह कहा कि उसने उनका 35 किलो कोकेन चुराया है और वो उसे छोड़ेंगे नहीं। अगली सुबह रायन वैनकूवर के डाउनटाउन में एक रेस्टोरेंट पहुंचता है कॉफ़ी पीने के लिए कि तभी कुछ लोग उसके पास आकर बैठ जाते हैं। ये सभी लोग गैंगस्टर का एक ग्रुप था और उनमें से एक शख्स रायन से कहता है कि वो उनके चुराए हुए कोकेन के बदले उन्हें दो मिलियन डॉलर दे दे, वरना वो उसे मार डालेंगे। रायन खुद को बचाने के लिए उनसे झूठ बोलता है कि वो बस गांजा SMGLER है और उसका कोकेन से कोई लेना देना नहीं है, मगर वो उसकी बात को नकारते हुए उसे एक दिन का टाइम देते हैं पेमेंट करने के लिए। एक दिन गुजर जाने के बाद रायन इन सभी गैंग मेंबर्स से मिलता है और दोबारा वही बात दोहराता है, जिस पर गैंग मेंबर्स कहते हैं कि उसे अपनी बात सच साबित करने के लिए लाई डिटेक्टर टेस्ट देना होगा। रायन के लिए एक आखिरी मौका था यहाँ से बच निकलने का और अपने ऊपर इतनी सारी बंदूकें तनी देख वो बहुत डर जाता है और उसके दिमाग में उल्टे सीधे सवाल आने लगते हैं। बहरहाल रायन का लाई डिटेक्टर टेस्ट शुरू होता है, जिसमें उससे पाँच सवाल पूछे जाते हैं। पहला सवाल ये था कि क्या पिछले तीन हफ्तों में वो लॉस एंजलिस गया था। दूसरा सवाल ये था कि क्या उसने लॉस एंजलिस से कुछ चुराया था। तीसरा सवाल ये था कि क्या उसने इस गैंग से कभी कुछ चुराया है। चौथा सवाल ये था कि क्या उसने कभी कोकेन स्मगल किया है। और पांचवा और आखिरी सवाल ये था कि चोरी हुआ पैंतीस किलो कोकेन कहाँ है। हालांकि रायन को इन सभी सवालों का जवाब महज हाँ या ना में देना था, मगर ये उसके लिए उतना ही मुश्किल था। डर और घबराहट में उसने इन सभी सवालों के जवाब तो दे दिए, मगर वो ये नहीं जानता था कि उसने ये टेस्ट पास किया है या नहीं। और रायन की किस्मत इस बार काम कर जाती है और वो इस टेस्ट में पास होकर यहाँ से छूट जाता है। यहाँ से निकलने के बाद वो सीधा अपने घर पहुँचता है और शीशे के सामने खड़े होकर ये सोचने लगता है कि वो क्या बनना चाहता था और क्या बन गया, और उसका एक गलत फैसले की वजह से वो एक ऐसे मोड़ पर आकर खड़ा हो गया जहाँ सिवाय ड्रग्स और क्राइम के कुछ नहीं था और उसके बीवी बच्चे भी उससे दूर हो गए थे। ये सोचते हुए वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है और अब उसके सामने दो रास्ते थे कि या तो वो इसी रास्ते पर चलता रहे या अपनी ज़िंदगी को एक नए सिरे से शुरू करे।
रायन इस बार फैसला करता है कि वो ये सब कुछ छोड़ देगा और सन 2011 आते आते वो एक एक्टिविस्ट बन जाता है, जहां वो लोगों को ह्यूमन ट्रैफिकिंग से बचाता था और साथ ही साथ वो ये भी जानता था कि ऐसा बहुत सारा यूथ है जो नशे की smuggling करके अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रहा है। इन सभी भटके हुए यूथ को सही रास्ते पर लाने के लिए वो उन्हें अपनी कहानी सुनाने लगा, जिसमें वो ये बताता कि उसने क्या क्या गलतियां करी और इन गलतियों की उसे कितनी भारी कीमत चुकानी पड़ी। वो उन्हें ये भी बताता कि कैसे वो लोग ये सब कुछ छोड़कर अपनी ज़िंदगी को सही रास्ते पर ला सकते हैं, जैसे वो अपनी ज़िंदगी को लेकर आया। वो कहते हैं ना कि जब इंसान अच्छाई की तरफ बढ़ता है तब उसके साथ चीज़ें भी अच्छी होने लगती हैं और रायन के साथ भी यही हुआ। रायन को सोसाइटी के लिए अच्छा काम करता देख अमेरिकन गवर्नमेंट भी उस पर से बैन हटा देती है और अब वो अमेरिका जाकर अपनी बेटी से मिल सकता था। ये थी कहानी एक होनहार लड़के की जो Canada का एक बड़ा HOCKEY PLAYER बन सकता था, मगर अपने गलत फैसलों की वजह से वो ऐसे रास्तों पर चल पड़ा जिसकी वजह से उसे हर वो चीज़ गंवानी पड़ी जिससे वो प्यार करता था, मगर आखिर में उसने सही रास्ता चुना जिसके लिए उसे एक बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ी। आज रायन एक इंटरनेशनल मोटिवेशनल स्पीकर बन चुका है जो लोगों को सही दिशा दिखाने का काम करता है। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।